Everyone, what's up guys, welcome back in your own YouTube channel जिसका नाम है JKSSB online tutorial और मैं हूं सतीश और आप देख रहे हैं कंप्यूटर के lecture series. Okay, so last videos की अगर हम बात करें तो पहले uh, हम लोग uh, कर रहे थे आपका topic one, fundamental of computer. Okay, fundamental of computer हम लोग कवर अप कर रहे थे आपका, और फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर में मैंने ऑलमोस्ट जितनी भी चीज़ें हैं कंप्यूटर के रिलेटेड मोटी मोटी सारी एक्सप्लेन कर दी। Either it should be functions, characteristics, right, data information. उसके बाद बात करते हैं हम लोग सीपीयू, सीपीयू में कितने कंपोनेंट्स हैं, हमने बहुत सारी मतलब जितने भी ऑलमोस्ट ऑल द थिंग्स हमने एक्सप्लेन करी हमारे फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर टॉपिक में। उसके बाद हमने आ, तीन वीडियोस में उसके एमसीक्यूज डिस्कस करी है, ताकि मेरा मेन मोटिव उन एमसीक्यूज को डिस्कस करने का यही था कि आप लोगों को क्वेश्चंस किस तरह से बनते हैं वो पता लग जाए। ओके, सो आज हम लोग करने वाले हैं आपका मेमोरी का यूनिट। ओके, Computer Memory के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। ओके, और मेमोरी की अगर मैं बात करूं, you can say this is also the part of your fundamental topic. Okay, and uh, ये अलग टॉपिक भी है, आप लोग इसे अलग यूनिट भी कह सकते हो। ओके, तो ये मेंशन नहीं है बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, तो ये फंडामेंटल के अंदर ही आता है आपके। और uh, चलिए आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपके कंप्यूटर मेमोरीज की। ओके, तो कोशिश करूंगा मैं इसमें बेसिक्स अब चीज़ें क्लियर करूं, बट इसमें कुछ बेसिक है नहीं। Computer Memory क्या है वो मैं अभी एक्सप्लेन करता हूं। ओके, सो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दूं कि जिन बच्चों ने हमारी ऐप को इंस्टॉल नहीं किया, JKSSB online tutorial app को इंस्टॉल कर लो। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने आज के फर्स्ट टॉपिक की तरफ। और स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। सॉरी अगर आपको एक्सटर्नल आवाज़ सुनाई दे रही होगी। इस वीडियो में हम पहले बात करेंगे कि भैया Computer Memory है क्या, उसके बाद why it's important needed. Okay, उसके बाद टाइप्स की बात करेंगे obviously which is very much important as per the exam point of view. उसके बाद ये इसके टाइप्स ही आ जाती हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी। ओके, तो आ, आज हम कोशिश करेंगे मतलब प्राइमरी वाले पोर्शन में क्या क्या चीज़ें आती हैं वो कवर अप करें। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सेकेंडरी पे वर्कआउट करेंगे ताकि हम लोग फोकस करें कि चीज़ें क्लियर करें अपने माइंड में, ना कि सिलेबस कवर करें। ओके, मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि हमारे जितने भी पेड कैंडिडेट हैं, जितने भी पेड बच्चे हैं, डियर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। स्पेशली देखो सभी टीचर अपने अपनी फील्ड में टॉप क्लास है, ठीक है। और मैं बाकी टीचरों की बात नहीं करूंगा, मैं अपने ही सब्जेक्ट की बात करूंगा, कंप्यूटर की। और कंप्यूटर आ, कुछ बड़ा सिलेबस नहीं है, इट्स वेरी लिमिटेड सिलेबस। तो मैं कोशिश करूंगा ऐसा आपको कंटेंट प्रोवाइड करूं। अगर मुझे दो दो बार भी चीज़ें एक्सप्लेन करनी पड़ी ना वीडियोस बना के, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मैं करूंगा वो सब कुछ। लेकिन आ, मतलब मैं सिर्फ आप लोगों को ये गारंटी देना चाहता हूँ कि इस कोर्स के बाद आपका कंप्यूटर के रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहने वाला। ओके, मैं दो दो तीन तीन वीडियोस बनाऊंगा आपके लिए। और आपको बता दूं कि मंडे से हम लोग जैसे बाकी क्लासेस हो रही हैं लाइव, हम उसी तरह से क्लासेस करेंगे। ओके, तो चलिए अब शुरू करते हैं हम आज का हमारा लेक्चर। और सबसे पहले हम बात करेंगे अपने कि कंप्यूटर की मेमोरी क्या है। देखिए ये जितनी भी चीज़ें जि, जितनी भी कहानी लिखी हुई है ना, मैं नहीं पढ़ता यार, सीधी सी बात है। इसका मेन रीज़न होता है सिर्फ आप लोगों को दिखाने का, ताकि आप लोग जो मैं बोल रहा हूँ उसके साथ इसको मतलब कनेक्ट कर पाओ। ओके, अदरवाइज़ मैं इन चीज़ों को नहीं पढ़ता। देखिए क्वेश्चन है कि Computer Memory है क्या। आप सभी को मैं बता दूं कि अभी खैर हमने कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर्स कंपोनेंट हमने स्टार्ट नहीं किया है ना, कंप्यूटर कंपोनेंट्स अभी हमने स्टार्ट नहीं किया। देखिए कंप्यूटर कंपोनेंट में एक कंपोनेंट आता है आपका हार्डवेयर, ओके हार्डवेयर, और दूसरा आता है आपका सॉफ्टवेयर। देखिए हार्डवेयर कंपोनेंट में आपके तीन यूनिट्स आते हैं, ओके, जिसमें इनपुट यूनिट्स, आउटपुट यूनिट्स और उसके साथ ही आता है एक मेमोरी यूनिट, नहीं स्टोरेज यूनिट, सॉरी, ठीक है, आता है आपका स्टोरेज यूनिट। तो अब ये जो स्टोरेज यूनिट है ना my dear, इस स्टोरेज यूनिट, ये जो स्टोरेज यूनिट आपका, इस स्टोरेज यूनिट के अंदर आता है आपका मेमोरी वाला पोर्शन, ओके, जो आज आप पढ़ने जा रहे हो Computer Memory. ओके, पता लग गया। Basically this is the sub topic of computer component. Okay, लेकिन मैं आपको कंफ्यूज नहीं करूंगा, आप आपको किसी के साथ इसको रिलेट करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपल इसको इंडिविजुअल टॉपिक समझ सकते हो कि हम लोग आज पढ़ने वाले हैं कंप्यूटर टॉपिक। लेकिन मैंने थोड़ी सी बैकग्राउंड बता दी कि भैया ये निकला कहाँ से, ओके, क्योंकि जो भी चीज़ें हम लोग पढ़ने वाले हैं वो इंटररिलेटेड आपस में, कोई ज़्यादा नहीं है कि okay, but without confusing you I just want कि आप लोग इसे इंडिविजुअल टॉपिक समझें। ओके, तो अब हम बात करते हैं Computer Memory की। तो मेमोरी क्या है भैया? आप सभी जानते हैं कि मेमोरी किसको कहते हैं। मेमोरी एक फिजिकल डिवाइस है जो काम आती है किस चीज़ के, इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के, that's all. Okay, अब वो जो इंफॉर्मेशन स्टोर कर रहे हैं उस डिवाइस में, वो टेम्परेरी भी हो सकती है और परमानेंट भी हो सकती है, ठीक है। तो टेम्परेरी और परमानेंट आपको यहीं से पता लग गया होगा, ठीक है, जिसे हम लोग वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल मेमोरी कहते हैं, ठीक है। टेम्परेरी मेमोरी में आता है आपका रैम और परमानेंट में मतलब कि नॉन वॉलेटाइल में आपका आ जाता है रोम। रैम का फुल फॉर्म तो आपको पता ही है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, और रोम का रीड ओनली मेमोरी। ओके, तो बेसिकली आपको देखो डेफिनेशंस तो वहाँ पे पूछनी नहीं है आपको, है ना, सब्जेक्टिव पेपर तो है नहीं हमारा, तो डेफिनेशंस का मतलब छोड़िए यहाँ पे। तो सिंपल मेमोरी ऐसी डिवाइस होती है जिसके थ्रू हम लोग इंफॉर्मेशन को स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। और वो जो इंफॉर्मेशन, अब इसमें इंपॉर्टेंट टर्म आती है आपकी टेम्परेरी, मतलब वो जो आप आ, जिन डिवाइसेस में ये इंफॉर्मेशन स्टोर करते हो वो एक तो परमानेंट होती है, सॉरी टेम्परेरी होती है और दूसरी परमानेंट होती है। जब बात टेम्परेरी की आती है तो उसमें एग्जांपल आ जाती है आपकी रैम की, और जब आ, मतलब टेम्परेरी की एग्जांपल है रैम और परमानेंट की एग्जांपल है रोम। ओके गाइस, सो ये है आपका हमारा Computer Memory, ठीक है। सो वेल हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि why it is important. Okay, why memory important और needed for a computer. Okay, so इसमें अगर हम फर्स्ट वाले इस चीज़ को पढ़ें तो इसमें लिखा है कि जितनी भी डिवाइसेस होती हैं कंप्यूटर में वो ऑपरेट करती हैं डिफरेंट डिफरेंट स्पीड पे, ठीक है। और Computer Memory बेसिकली क्या करता है, कंप्यूटर को एक प्लेस देता है ताकि वो डाटा को क्विकली एक्सेस कर सके। ओके, क्विकली एक्सेस कर सके। और वहीं पे इसमें कहा है कि अगर सीपीयू को वेट करना पड़ेगा सेकेंडरी स्टोरेज का, लाइक हार्ड डिस्क हो गया आपका, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होगा, कंप्यूटर जो है वो स्लोअर हो जाएगा, ठीक है, स्लोअर हो जाएगा। अब मैं आपको थोड़ा इमेज के साथ बना के ना इसकी एग्जांपल देता हूँ। देखो आपका सारा कंप्यूटर का डाटा कहाँ पे होता है, यहाँ होता है हार्ड डिस्क में, ठीक है। हार्ड डिस्क से डाटा जो है वो जाता है कहाँ, रैम में, रैम के बाद जाता है सीपीयू में, ठीक है। यहाँ पे प्रोसेसिंग होती है, यहाँ पर ये इनपुट ये आउटपुट, तो यहाँ पर आ जाता है आपका मॉनिटर पे आउटपुट। ओके, सपोज करो इस वाले पोर्शन को हम हटा दें तो भैया हार्ड डिस्क में इतना डाटा है कि अगर यहाँ से सीपीयू को उठाना हो होगा ना तो वो बहुत टाइम लेगा। इसलिए क्या होता है, यहाँ से डाटा क्विकली हम जो भी मतलब हम जो भी उसमें फीड करते हैं उसमें से सीधा सीधा इन्फॉर्मेशन कहाँ जाती है, डायरेक्ट। मतलब रैम क्या करता है, डायरेक्टली वो चीज़ें, सिर्फ वही चीज़ें जिसकी ज़रूरत है वही चीज़ें। हालांकि हार्ड डिस्क में बहुत सारी चीज़ें ऐड ऑन होती हैं ऑलरेडी, ठीक है। मतलब यहाँ पे तो सारी कहानी होती है, क्योंकि इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको कहते हैं परमानेंट मेमोरी। ओके, तो जब कंप्यूटर हम स्टार्ट करते हैं, जो भी चीज़ें जो भी इसमें वर्कआउट होता है, पहला डाटा ट्रांसफ़र होता है रैम में, रैम के बाद सीपीयू में जाता है। ओके, मतलब डायरेक्ट नहीं जाता, अगर डायरेक्ट जाएगा ना तो फिर बहुत टाइम लगेगा। तो यही सेकंड वाले में बताया हुआ है कि अगर सीपीयू को वेट करना पड़े सेकेंडरी स्टोरेज का, हार्ड डिस्क का, कि वहाँ से डाटा वो उठाए, तो फिर जो वर्किंग है कंप्यूटर की वो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगी। ओके, सो ये था इसकी कहानी। अब बात करते हैं हमारे most important thing, that is type of computer memory. Okay, यहाँ से मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो Computer Memory को हम फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ से देखेंगे। देखिए आपकी दो टाइप्स की मेमोरी होती है, टू टाइप्स की मेमोरी होती है। पहला होता है आपका प्राइमरी मेमोरी, दूसरा होता है सेकेंडरी मेमोरी। ओके, अब प्राइमरी मेमोरी में मैं आपको बताता हूँ, और सुनिए एक मिनट, यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए ये ये हो गया आपकी प्राइमरी मेमोरी। अब प्राइमरी मेमोरी में भी दो तरह की मेमोरीज होती हैं, एक होती है वॉलेटाइल, वॉलेटाइल, एक होती है नॉन वॉलेटाइल, ठीक है, वॉलेटाइल, ठीक है, स्पेलिंग देख लेना यार, सॉरी अगर ऊपर नीचे हो गया तो। अब वॉलेटाइल का क्या मतलब होता है? वॉलेटाइल मेमोरी होती है बेसिकली आपकी टेम्परेरी, ठीक है, मतलब जैसे ही लाइट बंद तो डाटा लॉस, लाइक रैम जो मैंने अभी डिस्कस किया आप लोगों के साथ स्टार्टिंग में ही। और वहीं नॉन वॉलेटाइल जो होती है वो परमानेंट होती है, मतलब डाटा वैसे का वैसा ही रहता है, पावर अगर चली भी जाए तो। ओके, सो इसमें आपका आ जाता है रैम, इसमें आ जाता है आपका रोम। ओके, अब रैम जो है, मतलब रैम जो है वो स्टिल उसमें दो तरह की पार्ट्स आ जाते हैं, दो तरह की आ जाती है। एक होता है एस रैम मतलब स्टैटिक रैम, और दूसरा आता है D RAM. Okay, that is dynamic RAM, isn't it. अब बात करते हैं हम लोग रोम की। तो रोम में बेसिकली फर्दर तीन टाइप्स आ जाती हैं। ये देखिए, पहला है आपका पी रोम, जिसे कहते हैं प्रोग्रामेबल रोम। फिर आ जाता है ईपी रोम, ईपी रोम मतलब erasable program programmable ROM. Okay, उसके नेक्स्ट आता है ई ई पी रोम, मतलब कि electronic erasable programmable ROM. Okay, समझ आया आपको? मतलब प्राइमरी मेमोरी में आपके दो तरह की मेमोरी होती है, वॉलेटाइल, नॉन वॉलेटाइल, मतलब टेम्परेरी या परमानेंट। अब वॉलेटाइल में क्या होता है, इसको टेम्परेरी क्यों कहते हैं? क्योंकि ये तब तक होती है जब तक आपका कंप्यूटर ऑन है। जैसे ही कंप्यूटर बंद, उसके बाद डाटा लॉस हो जाता है। कैसे, मैं बताता हूँ। देखिए, आपका कंप्यूटर चल रहा है, आप उस पर कमांड दे रहे हो, तो डाटा क्या है, आपके हार्ड डिस्क से जो भी आ, मतलब इंफॉर्मेशन जो है वो कहाँ जाती है, आपके रैम में जाती है, है ना, रैंडमली जाती है। और जब तक आपका कंप्यूटर चल रहा है तो प्रोसेस इसी तरह से चलेगा, मतलब आपकी हार्ड डिस्क से आपके रैम में जाएगा, रैम के बाद सीपीयू में जाएगा। ओके, तो जैसे ही लाइट बंद होती है, कंप्यूटर आपका बंद होता है, तो वो प्रोसेसिंग वहीं पे ख़त्म हो जाती है। जितना भी डाटा, जितनी भी इंफॉर्मेशन आपके रैम में होती है, स्टोर हुई होती है, वो सारी की सारी लॉस हो जाती है, इजंट it. But रोम में आपका मतलब हार्ड डिस्क में वैसे का वैसा ही रहता है, उसमें कोई भी चीज़ें नहीं उड़ती, ओके, तो ये सारा दोनों का डिफरेंस है। मैंने आपको बता दिया कि रैम में फर्दर दो टाइप्स आ जाती हैं आपकी, स्टैटिक रैम, डायनामिक रैम, और रोम में भी फर्दर तीन टाइप्स आ जाते हैं आपका, P ROM, E P ROM and W P ROM, isn't it. So अब यहाँ पे क्या है बेसिकली वही, मतलब इन्होंने, मैंने वो नहीं लिखा था यहाँ पे, वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल नहीं लिखा था, तो आपको कन्फ्यूजन ना हो इसलिए मैंने आपको एक्सटर्नली समझा दिया। तो बाकी वही आ गया, ठीक है, रैम, रोम और उसके बाद एस रोम, डायनेमिक, ठीक है। तो यहाँ पर आ, एक तो ये था पी रोम, दूसरा E P ROM, then double E, sorry सुनो मैं आपको दिखाई देता हूँ, ठीक है, ये है double E P ROM, isn't it. Primary memory clear हो गया आप सभी को, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपने सेकेंडरी मेमोरी की। ओके, सेकेंडरी मेमोरी को भैया एग्जॉल ऑक्सिलरी मेमोरी भी कहते हैं। ओके, ऑक्सिलरी मेमोरी भी कहते हैं इसको। अब आ, देखो इसको मैं एग्जांपल के साथ बनाता हूँ। देखो ऑक्स का पता है आपको, ऑक्स, इसको ऑक्स भी कहते हैं, मतलब जस्ट मतलब कभी गाने साने लगाने हो गाड़ी में तो कहते हैं ना ऑक्स, ऑक्स है तेरे पास पड़ी हुई, तो बेसिकली वो एक स्टोरेज डिवाइस ही है। ओके, तो मतलब सेकेंडरी मेमोरी को हम ऑक्सिलरी ऑक्सिलरी मेमोरी भी कहते हैं। ओके, तो ऑक्स से आप लोग इसका समझ सकते हो, ठीक है। तो अब सेकेंडरी मेमोरी में बेसिकली मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कुछ चीज़ें। देखिए ये आता है आपका सेकेंडरी मेमोरी। अब सेकेंडरी मेमोरी में क्या है, सेकेंडरी मेमोरी स्टिल डिवाइडेड है दो पार्ट्स में। एक है आपका सीक्वेंशियल, सीक्वेंशियल मेमोरी, ठीक है, सीक्वेंशियल एक्सेस, और दूसरा आ जाता है आपका डायरेक्ट एक्सेस, डायरेक्ट एक्सेस। अब इस डायरेक्ट एक्सेस को जंप भी बोलते हैं, जंप एक्सेस भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब जो सीक्वेंशियल एक्सेस है आपका फर्स्ट वाला, ये वाला, इस इसकी एग्जांपल की अगर मैं बात करूं तो वो है मैग्नेटिक डिस्क, और सॉरी मैग्नेटिक टेप्स, जो पहले पहले ज़माने में आती थी ना, वो चक्का घुमाने वाली, वो वाली, ठीक है। और डायरेक्ट वाली में हम लोग, डायरेक्ट एक्सेस वाली में अगर हम बात करें तो उसमें आ, उसमें आपकी तीन तरह के टाइप्स आ जाती है, ठीक है। डायरेक्ट एक्सेस में अगेन तीन तरह के टाइप आ जाती है, और वो टाइप है फर्स्टली आपकी मैग्नेटिक डिस्क, ठीक है, नेक्स्ट है आपका ऑप्टिकल डिस्क, ऑप्टिकल डिस्क, और थर्ड वाली आ जाती है आपकी क्या, थर्ड वाली आ जाती है आपकी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस, ओके, वो बोलते हैं, सॉरी इसको यहाँ पे लिख देता हूँ इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस, ठीक है। और इसको आप लोग फ्लैश मेमोरी भी कह सकते हो, ओके, फ्लैश मेमोरी भी कह सकते हो। देखिए यहाँ पर मैं जो भी लिख रहा हूँ, जहाँ सिर्फ समझिए, आपको मैं पूरे के पूरे नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा, आपको टेंशन की ज़रूरत नहीं है, ओके। आपको सिर्फ समझो यहाँ पे मैं बोल कर रहा हूँ। अब बात ये है कि ये जो आपका डायरेक्ट एक्सेस की हम लोग बात कर रहे थे, डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी की हम बात कर रहे थे, जिसको हमने आ, तीन में बांटा, ठीक है। वो था आपका first magnetic disc, optical optical disc, next था हमारा फ्लैश मेमोरी, जहाँ जिसको इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक डिवाइसेस भी हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। अब इसमें अगर हम एग्जांपल की बात करें आपकी, ठीक है, मैग्नेटिक डिस्क में क्या क्या आ जाता है आपका, एच डी डी, ठीक है, F D D. Next optical disc में बात करें तो इसमें आ जाता है आपका C D R, C D ROM, okay, D B D, sorry D V D. अब फ्लैश मेमोरी की अगर हम बात करें तो इसमें आपका यू एस बी, ठीक है, एम सी मेमोरी कार्ड आपका, ठीक है, तो ये सारा आ जाता है आपका डायरेक्ट एक्सेस के अंदर, ओके। तो समझ गए आप कि सेकेंडरी स्टोरेज में क्या क्या आता है। सो my dear, ये सारी की सारी कहानी वही है, ओके, जो मैंने अभी आपके साथ डिस्कस की। तो यहाँ पे बड़ा शॉर्ट में बताया था, बट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, नो इशू, ओके। सो आज की जो कहानी है वो यहीं तक हम रखेंगे, ठीक है। मैंने आपको एग्जाम्पल्स बता दी, Computer Memory में क्या-क्या, कौन-कौन से टाइप्स हैं, उनकी फर्दर टाइप्स क्या-क्या हैं, उसके क्या-क्या एग्जाम्पल्स हैं, ओके। सो नेक्स्ट वीडियो में आ, हम इसको फर्दर कंटिन्यू करेंगे। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो भी चीज़ें हम लोग करेंगे आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं रहने वाला, क्योंकि टॉपिक के बाद हम भर के क्वेश्चंस करने वाले हैं, okay. So don't be worried about it, okay. See you again the next video, thank you so much. Bye.